ਕੜਾਕੇ ਦੀ ਠੰਡ ਤੇ ਸੰਘਣੀ ਧੁੰਦ, ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲਣਾ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਹੋਇਆ ਪਿਆ। ਫਿਲਹਾਲ ਲੋਕ ਚਿੰਤਤ ਨੇ ਕਿ ਇਹ ਠੰਡ ਕਿੰਨੇ ਕੁ ਦਿਨ ਤੰਗ ਕਰੇਗੀ, ਖੁਦ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਨਹੀਂ, ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਤੇ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੈਠੇ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਿੰਨੀ ਠੰਡ ਪੈਂਦੀ ਆ ਓਨੀ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਸਮੱਸਿਆ ਵੱਧਦੀ ਹੈ, ਬਿਮਾਰੀਆਂ ਦਾ ਖਤਰਾ ਬਣਿਆ ਰਹਿੰਦਾ ਔਰ ਬਾਹਰ ਆਉਣ ਜਾਣ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਹਾਦਸਿਆਂ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਡਰ ਲੱਗਦਾ, ਪਰ ਮਜਬੂਰੀ ਬਾਹਰ ਤਾਂ ਨਿਕਲਣਾ ਪੈਂਦਾ। ਪਰ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਕਿੰਨੇ ਕੁ ਸੁਰੱਖਿਅਤ ਨੇ, ਕਿੰਨੀ ਕੁ ਤੁਹਾਨੂੰ ਚਿੰਤਾ ਤੇ ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਧਿਆਨ ਦੇਣ ਦੀ ਲੋੜ ਆ, ਇਹਦੇ ਲਈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਐਗਜ਼ੈਕਟ ਸਹੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦੇ ਸਕਦਾ ਹੈ ਮੌਸਮ ਵਿਭਾਗ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੌਸਮ ਵਿਭਾਗ ਦੇ ਅੰਕੜੇ ਹਾਲ ਫਿਲਹਾਲ ਜਿਹੜੇ ਚੈੱਕ ਕੀਤੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਤਾਂ ਕਰੀਬ-ਕਰੀਬ ਸਹੀ ਸਾਬਤ ਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੁਖੀ ਨੇ ਅਜੇ ਕੁਮਾਰ ਸਿੰਘ, ਜਿਹੜੇ ਮੌਸਮ ਵਿਭਾਗ ਦੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਸੰਭਾਲਦੇ ਨੇ, ਤੇ ਜਿੱਦਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਜਾਂ ਤਾਂ ਉਹਨੂੰ ਰੱਬ ਨੂੰ ਪਤਾ ਜੀ ਤੇ ਜਾਂ ਜਿਹੜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਉਪਕਰਨ ਆ ਉਹਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਕਿ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੌਸਮ ਕਿੱਦਾਂ ਦਾ ਰਹਿ ਸਕਦਾ। ਤਾਂ ਬੜਾ ਸਪਸ਼ਟ ਜਾਂ ਕਲੀਅਰ ਕਰੋ ਜੀ, ਆਹ ਦੋ ਤਿੰਨ ਦਿਨ ਹੋ ਗਏ ਧੁੰਦ ਨੇ ਬੜਾ ਤੰਗ ਕੀਤਾ, ਇਹ ਧੁੰਦ ਹਲੇ ਕਿੰਨੇ ਦਿਨ ਸਾਨੂੰ ਤੰਗ ਕਰੇਗੀ?
देखिए, जहां तक धुंध का सवाल है, ये कल तक तो कंटिन्यू रहने वाला है। पंजाब, हरियाणा और चंडीगढ़ में ये कल तक ये धुंध कंटिन्यू रहने वाला है। आज हमने ऑरेंज वार्निंग दी हुई है, कल हमने थोड़ी वार्निंग कम की हुई है, येलो वार्निंग है। लेकिन जहां तक आज और कल जो है धुंध तो कंटिन्यू रहेगा और धुंध परसों से इसकी इंटेंसिटी घटनी शुरू हो जाएगी, लेकिन अगले पांच दिनों तक आपको धुंध कंटिन्यू रहने वाला है। हाँ, लेकिन इतना बात जरूर है कि परसों से इसकी इंटेंसिटी कम हो जाएगी और जो अभी बिल्कुल सूरज नहीं दिख रहा है तो परसों से सूरज दिखना शुरू हो जाने की संभावना है। तो परसों से हम हम समझते हैं कि आपको धुंध के मामले में थोड़ी राहत मिलनी शुरू हो जाएगी।
ਅੱਛਾ, ਯਾਨੀ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਹੁਣ ਕੱਲ ਔਰ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਦੇਖਿਆ ਧੁੰਦ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸੀ, ਵਿਜ਼ੀਬਿਲਟੀ ਘੱਟ ਸੀ, ਟਰੈਵਲਿੰਗ 'ਚ ਦਿੱਕਤ ਸੀ, ਤਾਂ ਪਰਸੋਂ ਤੋਂ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਔਖਾ ਸਫ਼ਰ ਆ ਉਹ ਥੋੜੀ ਜਿਹੀ ਰਾਹਤ ਉਹਦੇ 'ਚ ਮਿਲ ਜੇਗੀ, ਧੁੰਦ ਘੱਟ ਜੇਗੀ, ਪਰ ਧੁੰਦ ਪਏਗੀ ਤੇ ਹਲਕਾ ਹਲਕਾ ਸੂਰਜ ਨਿਕਲੇਗਾ।
हाँ, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। जहां तक धुंध का सवाल है, धुंध तो पड़ेगी ही, लेकिन जैसे कि अब कल परसों मतलब कि दो तीन दिनों से मतलब विजिबिलिटी इतनी खराब थी, इतनी खराब थी कि ट्रेवल करना भी मुश्किल हो रहा था। ऐसी सिचुएशन आपको परसों से नहीं रह जाएगी।
ਅੱਛਾ ਅੱਛਾ ਠੰਡ ਦਾ ਵੀ ਕਲੀਅਰ ਕਰੋ ਫਿਰ, ਠੰਡ ਕਿੰਨੇ ਕੁ ਦਿਨ ਚੱਲ ਸਕਦੀ ਹੈ ਹਾਲੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਹੁਣ ਤਾਂ ਜਿੱਦਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਕਿਤੇ ਹੱਥ ਵੀ ਕੰਬਦੇ ਆ, ਤਾਂ ਉਹ ਕਦੋਂ ਤੱਕ ਚੱਲਣਗੇ?
नहीं, देखिए, ठंड से तो राहत अभी नहीं मिलने वाली है, ठंड कंटिन्यू रहेगी। अभी आज के दिनों में या फिर कल या फिर परसों जो मारक जो ठंड पड़ रही पड़ रही है, इसका मेजर रीजन धुंध ही है। अभी धुंध इस तरीका से पड़ रही है कि सूरज की किरणें जो है जमीन पर पहुंच नहीं पा रही है, धूप बिल्कुल नहीं निकल रहा है, जिसके चलते क्या हो रहा है कि सरफेस जो जमीन की हीटिंग नहीं हो पा रही है, और जब जमीन की हीटिंग नहीं होगी तो एटमॉस्फेयर हीट कैसे होगा। तो इसी चलते हमारा मैक्सिमम टेम्परेचर जो है, जो मैक्सिमम टेम्परेचर जो देखा जाता है, क्लाइमेटोलॉजिकल मैक्सिमम टेम्परेचर जो देखा जाता है, आपको चार पाँच छह से लेके दस ग्यारह डिग्री तक घट गया है। जैसे भटिंडा जैसे जैसे जगहों में दस ग्यारह डिग्री घट गया है। तो आप खुद अनुमान लगा सकते हैं, जो मैक्सिमम टेम्परेचर आपको सपोज करिए 11 डिग्री होना, 21 डिग्री होना चाहिए, 11 डिग्री हो, हो गया है, तो मैक्सिमम टेम्परेचर घट गया है। तो अभी जो मेन ठंड का प्रकोप है ये मेन इसके कारण है कि मैक्सिमम और मिनिमम टेम्परेचर के बीच में डिफरेंस बहुत कम हो गया है। इसके चलते ये ठंड जो है बिल्कुल मारक हो गया है।
ਅੱਛਾ, ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਸਪਸ਼ਟ ਕਰਿਓ ਕਿ ਕਿੰਨੇ ਕੁ ਦਿਨ ਦਾ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਅਨੁਮਾਨ ਆ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਲਾ ਲੈਂਦੇ ਹੋ ਔਰ ਕਿਸ ਹੱਦ ਤੱਕ ਇਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਸਹੀ ਮੰਨੀਏ ਤੇ ਕਿੰਨੇ ਦਿਨ ਦਾ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿ ਹਫ਼ਤਾ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੋ 5-6 ਦਿਨ, ਤਾਂ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵੀ ਥੋੜਾ ਬਹੁਤ ਆਈਡੀਆ ਹੈ ਕਿ ਠੰਡ ਆ ਜਿਹੜੀ 15 ਦਿਨ ਪੈ ਸਕਦੀ ਹੈ, 20 ਦਿਨ ਪੈ ਸਕਦੀ ਹੈ?
देखिए, जहां तक हमारा जो ऑफिस जो है वेदर के बारे में ओवर अनुमान अनुमान सात दिनों का देता है, जिसमें फॉग वगैरह से रिलेटेड हम अनुमान पांच दिनों का व्यक्त करते हैं और बारिश से रिलेटेड जो सात दिनों का व्यक्त करते हैं। और ओवरऑल हम मतलब कि पूरे मंथली प्रेडिक्शन भी करते हैं, लेकिन वेदर जो है बिल्कुल आपको चेंज होता रहता है और सडन इसमें कोई इफेक्ट आकर चेंज कर देता है। कुछ कुछ ऐसे फिनोमेना होते हैं जिसके बारे में आप सिर्फ देख ही सकते हैं, आप उसका कुछ फोरकास्ट या फिर अनुमान नहीं लगा सकते हैं। ये जो कि पंजाब, हरियाणा और चंडीगढ़ का एक मेजर जो रीजन है, मतलब इधर का वेदर इफेक्ट होने का वेस्टर्न डिस्टर्बेंस।
ਅੱਛਾ, ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਹੋਰ ਸਮਝਣੀ ਚਾਹੂੰਗਾ, ਅਸੀਂ ਅਕਸਰ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਘਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਜ਼ੁਰਗ ਵੀ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਆ ਕਿ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਕਾਕਾ ਦਸੰਬਰ 'ਚ ਬੜੀ ਠੰਡ ਪੈਂਦੀ ਸੀ, ਹੁਣ ਘਟ ਗਈ, ਇਹ ਠੰਡ ਡਿਲੇ ਹੁੰਦੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ, ਇਹਨਾਂ ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੌਸਮ ਫਰਕ ਹੁੰਦਾ ਸੀ, ਹੁਣ ਮੌਸਮ ਤਬਦੀਲੀ ਆ ਰਹੀ ਹੈ। ਤੁਸੀਂ ਲੰਬੇ ਟਾਈਮ ਤੋਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਵਿਗਿਆਨੀ ਤਾਂ ਪਿੱਛੇ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਗਾਂਹ ਤੱਕ ਖੋਜ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਤਾਂ ਇਹ ਥੋੜਾ ਕੀ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਲੈਰਿਟੀ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿ ਵਾਕਈ ਮੌਸਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਬਦੀਲੀ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਪਿਛਲੇ ਸਾਲਾਂ ਦੇ ਮੁਕਾਬਲੇ, ਅੱਗੇ ਅੱਗੇ ਜਿਵੇਂ ਸਮਾਂ ਜਾ ਰਿਹਾ ਚੀਜ਼ਾਂ ਬਦਲ ਰਹੀਆਂ?
नहीं, देखिए, इसमें कोई दो मत नहीं है, मौसम में तब्दीली तो आ रही है, इसमें कोई दो मत नहीं है। मौसम में तब्दीली तब्दीली बिल्कुल आ रही है, क्योंकि जैसे कि मैंने अभी आपको डिस्कस किया वेस्टर्न डिस्टर्बेंस, पहले वेस्टर्न डिस्टर्बेंस जो थे इतने फ्रीक्वेंट नहीं आया करते थे, अब तो कभी भी वेस्टर्न डिस्टर्बेंस आ जाता है और पूरे पूरे उत्तर भारत के मौसम को प्रभावित कर देता है। तो वेस्टर्न डिस्टर्बेंस के चलते या फिर वेस्टर्न डिस्टर्बेंस नहीं, मौसम में तब्दीली तो आ रही है। आपने खुद ही इस, इस बार ऑब्जर्व किया होगा कि मई महीने में भी लोगों को ठंड के चलते स्वेटर पहनने का जरूरत पड़ गया होगा। आप यहाँ से हैं तो आपको याद होगा कि 8, 9, 10 जुलाई को किस तरीका से बारिश हुई थी मानसून सीजन में। वो मानसून सीजन का इफेक्ट नहीं था, वो वेस्टर्न डिस्टर्बेंस का इफेक्ट था। हम लोग आज तक पढ़े हुए हैं, जितना हमारा नॉलेज है, बोला जाता है कि जब मानसून एक्टिव रहता है तो मानसून इतना सिस्टम स्ट्रांग होता है कि दूसरे सिस्टम को सटने नहीं देता है। लेकिन इस बार वेस्टर्न डिस्टर्बेंस भी उसी तरीका से आके पूरे पंजाब, हरियाणा और चंडीगढ़ में तबाही मचा के छोड़ दिया 8, 9, 10 जुलाई को। तो इसमें कोई दो मत नहीं है, मौसम में तब्दील तब्दीली तो आ रही है। लेकिन जहां तक अभी ठंड पड़ने का सवाल है, मतलब कि पंजाब, हरियाणा और चंडीगढ़ में हम नॉर्मल वेदर नॉर्मल वेदर बिल्कुल देख रहे हैं। अभी जो वेदर जो भी हो रहा है, हमारा मिनिमम टेम्परेचर जो है वो नॉर्मल के करीब करीब ही चल रहा है, मतलब जितनी ठंड पड़नी चाहिए उतनी ही ठंड पड़ रही है। अभी आपको मारक ठंड इसलिए है कि कोहरे के कारण सूरज का न दिखना और जमीन पर जमीन का हीटिंग नहीं होना, मेन इसके मेन इसके चलते हो रही है। अदरवाइज नॉर्मल ठंड पड़ रही है। लेकिन जहां तक ठंड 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 की सवाल है, परसों से हमको दिन में थोड़ी राहत मिल सकती है, लेकिन रात में भी राहत मिलने की अगले पांच दिनों तक पाँच दिनों तक कोई संभावना नहीं है। और हाँ, ये भी हो सकता है सपोज करिए कोई वेस्टर्न डिस्टर्बेंस आ जाए पाँच छह दिनों के बाद, तो हो सकता है ठंड फिर से बढ़ जाए, लेकिन अभी पाँच दिनों तक ठंड से राहत मिलने की संभावना नहीं है।
ਤਾਂ ਗਰਮ ਕੱਪੜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹਲੇ ਹੋਰ ਕਈ ਦਿਨ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਆ ਪਾਉਣੇ ਪੈਣਗੇ, ਆਪਦਾ ਧਿਆਨ ਰੱਖਣਾ ਪਏਗਾ। ਧੁੰਦ ਦੇ ਮਾਮਲੇ 'ਚ ਸਫ਼ਰ ਕਰਨਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਕੱਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਧਿਆਨ ਰੱਖਣਾ ਪਏਗਾ। ਕੱਲ ਧੁੰਦ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪੈਣੀ ਹੈ, ਪਰ ਪਰਸੋਂ ਤੋਂ ਧੁੰਦ ਜਿਹੜੀ ਪਏਗੀ ਜ਼ਰੂਰ, ਪਰ ਵਿਜ਼ੀਬਿਲਟੀ ਥੋੜੀ ਠੀਕ ਹੋ ਜਾਏਗੀ, ਧੁੰਦ ਅੱਗੇ ਨਾਲੋਂ ਘੱਟ ਪਏਗੀ। ਸੂਰਜ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਪਰਸੋਂ ਤੋਂ ਨਿਕਲਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਏਗਾ, ਚਾਹੇ ਘੱਟ ਨਿਕਲੇ, ਪਰ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਥੋੜੀ ਜਿਹੀ ਦਿਨ ਵੇਲੇ ਠੰਡ ਤੋਂ ਰਾਹਤ ਮਿਲੇਗੀ। ਪਰ ਰਾਤ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਰਜਾਈਆਂ ਮੋਟੀਆਂ ਲੈਣੀਆਂ ਪੈਣਗੀਆਂ, ਕੜਾਕੇ ਦਾ ਠੰਡ ਹਲੇ ਪਏਗੀ। ਇੱਕ ਹਫ਼ਤੇ ਦਾ ਅਨੁਮਾਨ ਮੌਸਮ ਵਿਭਾਗ ਦੇ ਰਿਹਾ ਤੇ ਇੱਕ ਹਫ਼ਤੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕੀ ਨਿਬੜੇਗੀ ਉਹ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਤਸਵੀਰ ਸਾਫ਼ ਹੋਏਗੀ, ਪਰ ਫਿਲਹਾਲ ਇੱਕ ਹਫ਼ਤਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਠੰਡ ਤੋਂ ਰਾਹਤ ਨਹੀਂ ਮਿਲਣ ਵਾਲੀ। ਕੈਮਰਾਮੈਨ ਅਜੇ ਕੁਮਾਰ ਦੇ ਨਾਲ ਨਪਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਬਰਾੜ, News18 ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ।